हेलो दोस्तों, SP Education में आपका हार्थिक स्वागत है आज हम लोग बजनी से स्टैटिक्स में क्लास नमबर 4 को कम्प्लीट करेंगे आज का टॉपिक हम लोगों का कैंदी प्रबत्ती की माप है जिसे इंगलेस में बोलते हैं मेजर ओफ सेंटल टेंडेंसी उसके बाद जो पहला कोश्चन लगा है कि सबसे पहले पार्ट का नाम होता है उसी से ब्लोग कॉंसेट के लिए करते हैं होता क्या है तो कैंदी प्रबत्ती की मापों में सबसे पहला है कि कैंदी प्रबत्ती की मापों होती क्या है इसमें लिखा हुआ है, कोशन नम्बर फट में है, क्यंधी प्रवत्ती का अर्थ है, सांक्य की माद, समगर के विविन पदों को ब्यक्तिगत पिसिस्थाओं को ध्यान में रखते हुए, एक प्रवत्ती को इंगित करता है, जो समगर का प्रतनिद्द्थ करता है, तो मतलब य तो हो गई आपकी जो लिखी होई वासा है अब मेरी वासा में समझे कि जैसे कि मान लो कि एक क्लास में दस स्टूडेंट है ठीक है दस मैंसे मैंने दो स्टूडेंट कुछ बिसेश आधार पर निकाल लिए क्योंकि उनकी बुद्धी भी ठीक है मतलब की थोड़े बुद्धी यह पूरे किलास मतलब की दस बच्चों का प्रतेनीत करने में समर्थ होंगे तो मैंने मोनिटर बना दिया यह फ्यक्त जो दूब है इसी निकाल लिया है तो इस बोलती है कि सांग की मात उनकी के विभिन ना यह इन उनका जो है विवेंट बदों के विक्तिकत प्रसीष्ताओं को ध्यान में रखते हुए एक प्रुवत्ति को इंगत करता है जो समगर का प्रतिनेद्ध करता है तो यह 10 का प्रतिनेद्ध कौन कर रहे हैं यह दो नो ठीक है जैसे कि मॉनलो 11 कलाड़ी टीम में जाते हैं से नख़नित्य की सब्सक्राइब करनें जहिए लिए को सैंट्रो टेंडनिसिख को सब्सक्राइब ऊप चाएबुरिज की नाम में जानते हैं तो average हम लोग आँगे सीखेंगे इसको कुछ numerical भी करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी numerical है ठीक है तो उसके बाद next question में लिखा हुआ है question number 3 में कि सांग की को माद्देओं का विग्यान कहा जाता है तो ये बात आप से पूछा जा सकता है कि ये बात किसने गई तो ये बात कहीं थी डॉक्टर वावलेन है उसके बाद next question में लिखा हुआ है कि सांग की माद्द के उद्देश एवं कार क्या है मतलब कि कोई काम हम करते हैं तो उसका मतलब कि उद्देश क्या है तो उसमें क्या है कि सबसे पहले सांग की माद्द में तुलना करने में सुब्दा परदान करना उसके बाद है संपूर समू को जान यूटुब यूटूब में वीडियो में कोई भी आपको यह सब चीजे नहीं बताएगा मैंने आप लोगों के लिए इस्पेशल मेंद करके आप लोगों के लिए बनाया है वो दिस और कार नुमेरिकल से सीधा-सीधा स्टार्ट करने से कोई मतलब नहीं पहले आप लोग इसको सीखतो लोग की होता जाएंगे की मांत्य के प्रकार कितने होते हैं तो अगला कुशन है लिखा हुआ है कि संग की मांत्य के होता है इक होता है स्तिती और ایک होता है और व्यात्पारी समळ्दिघ, अगले लिखा हुआ है तो पहले हम इन दोनों को पढ़ लेते हैं कि गड़े संबंदी मात में हम लोगों को इंगलिस में बोलती है mathematical average तो इसमें जो आते हैं वो mathematical से संबंदी था थे mathematical तो सारा है लेकिन यह ज़्यादा ही सबसे पहला नमबर है हम लोगों का समानतर मात समानतर मात को इंगलिस में आर्थमेटिक में और इसका जो साइन है वह इससे एक पर बाहर लगा के इसको इंडिकेट करते हैं उसके बाद है करेंगे अगले वीडियो में एक वीडियो में अगर बना देंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं चोटे-चोटे टॉपिक उठाया करूंगा इसी से उसके बाद है हरात्मक माद को बोलते हैं करें एक को मात कारी निये कोड़ा इसे बोलते हैं ने इजिए मात को सब्सक्रा करें हैं को में आप ओ जिसे गोगए इसी म मोड बोलते हैं तो हम लोग और भी देखेंगे कि यह तीसरा जो है संकी मात अभी दो हुए तीसरे वाले हैं व्यापारिक मात जैसा कि आपको लोग दिख रहा होगा कि व्यापारिक मात को इंग्लेस में कॉमिट्सियल एबरेज कहती है इसमें आता है चल मात इसे मूरते हैं मुविंग एबरेज उसके बाद प्रगामी मात और उसके बाद संगरहत कोश्च और इसमांतर माद किसमें आता है तो यह पूछेंगे एक ब्यापारिक में ब्याप्शन में गडित मैं स्थिति संबंधी में यहां कोई नहीं तो आप पता होना चाहिए कि कौन सा माद्द किसके अंतरगत आता है तो उसके बाद है कि माद्द को तो हम लोग सौल गारेंगे उससे पहले हम लोग स्रेडियों को देखेंगे कि इस बोलते हैं कि स्रेज के कितने प्रकार होती है स्रीज के कितने प्रकार होते हैं तो 3 प्रकार के कौन कौन सी स्रीज होती है पहले होती है इसके बाद बरगीकरत स्रीडी को बोलते हैं तो इसमें क्या होता है कि इसमें अकेले एक स्की वैलू दी होती इसमें अकिले एक सी हाल तो यह तो एक को फ्रेक्रेंसी बोलते हैं और इससे इंग्लेस हिंदी अब रती मतलब की कौन सा नंबर कितने बार आया है यह बताता है घंडे स्रेडी में इसमें जो होता है इसमें तीन स्रीज लगवक हो जाती है जैसे कि मानलो इसमें होता है एक class interval होता है या फिर mid value भी हो सकता है mid value और उसके बाद f हो सकता है तो जैसे मानलो की class interval 0-10 हो गया 10-20 हो गया तो और f दे दिया इनौने मानलो 5-8 तो ऐसे करके हम जब इनके question करेंगे तो आप लोगों को बिलुकुल easily पहसान में आ जाएगा कि यह individual series है यह discrete series है और यह group series है यह फिर इसके continuous series भी बोल देते हैं ठीक है इस बादे को continuous series भी बोल देते हैं उसके नहीं नएका question लिखा हुआ है कि समानतर मात से आप क्या समझते हैं जो हम लोगों का पहला है सबसे पहले हम लोगोंने कौन सा कहता है गड़े समस्दी मात में सबसे पहला है हम लोगोंसे समानतर मात हम लोग इसी के question भी करेंगे कुछाएंगी और सब्सक्राइब करें अगले वाले में लोग अभी थोड़ी दिर बाद कुछ्छन भी करेंगे इसके उसकी बाद आता है समानतर मात कितने प्रकार का होता है समानतर मात कितने प्रकार का होता है यह होता है तो प्रकार एक होता है सरल समानतर मात और उसके बाद होता है भरित समानतर मात इसको भी हम लोग कुछ करेंगे पहले होता है सिंपल अर्थमेटिक मीन उसके बाद होता है वेट अर्थमेटिक मीन तो हम लोग जब इसके लिखा ही देरा होगा कि यह कुछनन नमबड यह लाइध दिखा हुआ है, तो नीचे दिये गए होई है एका व्यक्तिaka है 1132, 114, 1147 और 1130, वी का है 11 blonde 148 तो हमसे पूछा कहा है find arithmetic mean समानतर मात ग्याद कीजिए तो समानतर मात ग्याद करने का और सिंपल सवम at कि अगर हम लोक सबसे पहले देखें डीकि स्लीज कैसी है तो इसको श्रीज अक्येकर से लीन is माल लोग कि इसमें F है नहीं तो यह माल लिया मैंने इना एक स्रीज है Aकीली लिचार के इक स्रीज ऑफे लिचार के है, तो हम लोग वहादे कि ऑतिकार स्रीज, खांब मुख लेंकि अश्रत लिया जाता है होसाथ कैसी को बराबर होता है टोटल मंटे नबर इस से मीन में कैसे लिए एऎ तो इसमें शह मन चाले की टो इसमेंlit देते हैं और उसके बाद है कि सबसे पहले हम लोग इनके टोटल करेंगे इनको एक साइट फ़र लेक लिए देए ग्यारा सो बत्यस ग्यारा सो चालेस ग्यारा सो चवालेस ग्यारा सो चट्यस और ग्यारा सो अनको सबकर टोटल करेंगे वनों केल्कुलेटर से तो 57 यह आएगा 57 अग्या ठीक है अब उसके बाद है कि नंबर सबसे पहले गिनेंगे कि नंबर गिन लोग वान टूटू टूटू थरी फोर फायफ तो बोला भी गय नमबर कित्य हो गए पांच तो एन इकल टू होगा पांच अब इसको हम लोग डिवाइड करेंगे इससे तो फाइब बन जा फाइब फाइब फोर जा ट्वंटी तो यह आ गया तो मीन इकल टू आंसर आया है ग्यारा सो चालेश तो इसी को मीन को दूसरा नाम बोल सकते हैं इ जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि एक स्कूल के सो विद्ध्यारती हैं कितने स्टूडेंट है सो हंडेड स्टूडेंट है तो एन इकल टू हम लोगों का हो गया पहले ही से एन हो गया हम लोगों का सो ठीक है उसके बार लिखा आए कि एक समारों में निम ने चंद करके दिया है यह हो गई हम लोगों की X और F जो होती है वो होती है नमबर तो यह है कि 10 बिद्यारती हो ना इतने रुपए दिये 15 ने इतने रुपए दिये उसके बाद तो यह हो गई हम लोगों की इससे बोल सकते हम लोग खंडित फ्रेडी अपने स्रेडी मैंने बोला था लोगों की X के साथ में क्या आ जाता है F हो रा जाता है तो एक तरफ X लिख लेंगे हैं हम लोग X हैं हम लोगों की 5, 4, 3, 2, 1 यह हम लोगों की X हो गई हैं और F जो लिखी है वो लिखी है नमबर में जो F होती है तो F लिख लें हम लोगों साइड से तो F हैं 10, 15, 24, 30 और 21 यह हम लोगों की F होगे और F का जो टूटल आएगा इनका वो आएगा 100 क्योंकि बोला गया है की F है 100 वो उसके बाद आता है की कुश्चन में समिस्या यह आई कि मीन निकाले है इसमें बोला है की find average donation per student मतलब की average donation per student पूछा गया है गया है में मुलते है अब समिस्या है इसमें की बोले है क्योंकि ब्यक्ति की a starCloud कर देते हैं और अब अब इसमें यह हुँ 2 समिस्या हो गई की लोग करें कि किस नए स्रीव बनाइए उसे बोलेंगे F अब F बनाएंगे तो इसमें क्या करेंगे कि ऐसी स्रीज बनाएंगे जो इन दोनों सी कॉंट्रिब्यूशन होस में तो दस पंचे पचास इसका मल्टिप्लाई इससे करेंगे उसके बाद 15 जब को 60 उसके बाद 24 किया 72 और उसके बाद 30 दूनी 60 जी 60 है ठीक है और उसके बाद 21 एकम इसका कैलेकोलीरर से टेक्टीन गरेंगे तो इसका जो अनसर आएगा वह आगे तोि आओ यहांका तो इसका total तो टोटल थेक है तो इसका total आया है we 263 आया सिग्मा एफ एक्स बरावर यह लोग होने लिख लिया कि सिग्मा एफ एक्स बरावर एंड थेक है तो fx का हम लोग मान कर चुकी है 263 रुपए और एन जो हम लोग की वो आमने पहली निकाली 100 है इसमें जब 263 में इस संख्या का भाग देंगे इसमें बस कुछ नहीं दो पॉइंट लग जाएंगे तो 2.63 तो मीन का जो आंसर आया वो है 2.63 यही हम लोगों का आंसर है तो आसर करता हूँ आप लोगों के समझ में आया होगा अगले वीडियो में मैं आप लोगों के लिए और भी नुमेरिकल इसके लेकर आऊँगा तो अभी मैंने फिलाल कुछ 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 लिए हैं आंगे में अगले वीडियो में और भी लेकर आऊँगा अगर आप लोगों क स्ट्राटिक से संबंदित कोई भी चानकारी प्राप्त करनी है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं थैंक्यू फर वाचिंग